राधे-राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिन बता दूं दिन कौन सा है, तो आज है शनिवार। कभी वीडियो में दिन बताना जो है ना भूल जाती हूँ, लेकिन आज मुझे याद था तो मैंने बता दिया। ये शनिवार का व्लॉग है और बस सुबह हुई है, जस्ट मैं उठी हूँ। और आजकल पंडित जी जो है ना घर से बाहर हैं, मतलब अपने किसी अनुष्ठान में गए हैं, तो मैं और हिरम ही जो है ना घर पे हैं। तो बस थोड़ा सा लेट उठती हूँ, जब पंडित जी होते हैं तब तो मैं चार साढ़े चार बजे उठ जाती हूँ, लेकिन अभी पंडित जी नहीं है तो इतनी जल्दी उठकर करूँगी क्या, थोड़ा सा काम भी थोड़ा सा कम हो जाता है। तो अभी जो है ना मैं पाँच बजे उठी थी, थोड़ा सा छत पर घूम कर आई हूँ। उसके बाद अपने लिए बनाया है मैंने जीरा वाटर। और जीरा वाटर जो है ना, इससे आपको अगर गैस वगैरह की शिकायत है ना तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो मैं कभी कभार इसको पी लेती हूँ, डेली नहीं पीती, कभी कभार पीती हूँ। उसके बाद तो बस आंगन जो मेरा दरवाज़ा है ना, जहाँ से हम लोग निकलते हैं, उस गैलरी को जो है मैं धोती हूँ। तो एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, आप भी इसी तरह से अगर अपनी गैलरी को या अपने दरवाजे को धोते हैं तो पानी फैलाते समय जो है ना कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, दरवाजे पे पानी इसीलिए डाला जाता है ताकि दरवाज़ा अच्छे से साफ़ हो जाए, वहाँ पर कोई गंदगी ना रहे। फालतू पानी दरवाजे पर फैलाना बहुत ज़्यादा बेकार माना जाता है, तो कभी भी आप फालतू पानी ना फैलाएं। मैं सिर्फ एक छोटी सी बाल्टी भर कर लेकर आती हूँ, ये भी पूरी नहीं भरी थी, तो इससे जो है ना मैं अपनी पूरी गैलरी धोती हूँ। धोती मैं इसीलिए हूँ ताकि यहाँ पर बिल्कुल गंदगी ना रहे और ये जो हिस्सा है पूरा बढ़िया से चमकता रहे, क्योंकि ये हमारा दरवाज़ा है, इसीलिए जो है ना मैं इतना पानी यहाँ पर डालती हूँ। और आपको भी अपने घर के दरवाजे पर उतना ही पानी डालना चाहिए, बस जितना कि आपका दरवाज़ा साफ़ हो सके। और दूसरी बात मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी कि दरवाजे पर जो है ना कभी भी गंदा पानी नहीं डालना चाहिए। गंदे पानी का मतलब है, हम कभी-कभी अपने घर में पोछा लगाते हैं, पोछा लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा पानी बचता है दरवाजे पर डाल देते हैं और झाड़ू लगा देते हैं। बता इसीलिए रही हूँ, काफ़ी लोगों को मैंने ऐसा करते हुए देखा है, शायद आप मैं आप भी शायद इस वीडियो को देख रहे हों और शायद आप में से कोई करता हो, तो ऐसा अब भी से करना बंद कर दें, क्योंकि इससे जो है ना आपको मानसिक तनाव होना शुरू हो जाएगा, आपके राहु ग्रह आपका ख़राब हो जाएगा, आपके घर में झगड़े होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो पानी फैलाते समय थोड़ी सी चीज़ों का विशेष ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा पानी आपको नहीं फैलाना है। और दूसरी बात, गंदा पानी आपको नहीं फैलाना है। दरवाजे को हमेशा क्लीन रखना है, ऐसा नहीं है कि दरवाजे को क्लीन ना रखें, दरवाजे को एकदम साफ़ रखें और जितना में पानी से साफ़ हो जाए ना उतने में साफ़ करना है, बहुत ज़्यादा नहीं फैलाना है। और दहली पूजन करने के बाद जो है ना इस तरह से जो है ना उनके चरण ज़रूर छूती हूँ और उसके बाद जो है ना अपने सीधा पैर अंदर करके जो है ना मैं अंदर की ओर जाती हूँ। तो ये जो है ना मेरा रूटीन रहता है। अगर आप भी एक अच्छी गृहिणी बनना चाहती हैं और चाहती हैं कि आपके घर में सुख संपत्ति रहे, और जो है ना दरिद्रता आपके घर में बिल्कुल भी ना आए और खुशियों से जो है ना आपका घर भरा रहे। मानसिक तनाव अगर किसी को है तो वो ना रहे। छोटी छोटी जो दिक्कतें होती हैं हमारे गृहस्थ जीवन में, अगर आप चाहते हो कि ये सब ना रहे तो छोटी छोटी बातों का जो अगर आप ध्यान रखते हो ना तो इससे बहुत ज़्यादा अंतर होता है। देखिए, किसी का भाग्य इन सारी चीज़ों से नहीं बदलता, लेकिन थोड़ा बहुत जो है ना इनसे फ़र्क आता है अगर आप लंबे समय तक ये सारे कार्य करते हैं। और एक अच्छी गृहिणी बनने के जो है ना ये सारे लक्षण हैं कि आप अपने घर को जो है ना साफ़ सुथरा रखें, सुबह जो है ना जल्दी उठ जाए। जल्दी का मतलब मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बाहर जॉब करते हैं और सुबह चार बजे उठ जाए, तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता। जो लोग बाहर जॉब करते हैं उन लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि दिन भर वो जो है ना बाहर नौकरी कर रहे हैं, उसके बाद थोड़ा सुबह जल्दी उठ जाए तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है। लेकिन जो लोग घर पर रह रहे हैं वो थोड़ा सा टाइम पर उठे, उन औरतों के लिए कह रही हूँ जो घर पर ही रहती हैं, केवल अपना घर संभाल रही हैं। मैं ये नहीं कहती कि घर संभालना बेकार बात होती है, कोई काम नहीं होता, वो भी बहुत ज़िम्मेदारी का काम है। लेकिन जो औरतें अपने घर पर रह रही हैं, सिर्फ घर को संभाल रही हैं, उनको सुबह थोड़ा सा जल्दी उठना चाहिए। जल्दी का मतलब सूर्य उदय होने से पहले उठना चाहिए। औरत को पता है एक बहुत बड़ा बड़ा जो है ना दर्जा दिया जाता है, उसे लक्ष्मी का रूप कहा जाता है। लक्ष्मी का रूप ऐसे ही नहीं कहा जाता कि सिर्फ औरत को लक्ष्मी का रूप कहा गया है। औरत अपने घर को जो है ना सुख और समृद्धि से भरती है, तो उसे इसीलिए जो है ना लक्ष्मी कहा गया है। तो लक्ष्मी जैसे नो जो है ना औरत के अंदर गुण भी होने चाहिए, तभी जो है ना वो पूर्ण लक्ष्मी बनती है। तो सुबह सूर्य उदय से अगर पहले आप उठते हैं तो आपकी बहुत सारी समस्याएं तो वैसे भी ख़त्म हो जाती हैं। मैंने कई वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया है, अगर दुर्भाग्यहीन व्यक्ति है, मतलब दुर्भाग्य से भरा हुआ किसी व्यक्ति का भाग्य है, अगर वो सुबह सूर्योदय होने से पहले अगर उठ जाता है ना तो उसका भाग्य भी जो है ना धीरे धीरे बदल कर सौभाग्य में बदलने लगता है। तो बहुत फ़र्क पड़ता है ये सारी चीज़ों से अगर ये सारे काम आप लंबे समय तक करोगे। मैं ये नहीं बोलूँगी कि आज उठोगे कल से आपका भाग्य बदल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। लंबे समय तक हर काम को करना पड़ता है। जब गहरी समस्या होती है ना, जब गहरी बीमारी होती है तो लंबे समय तक उसका इलाज आपको करना पड़ेगा, तभी जाकर वो बीमारी धीरे धीरे करके ख़त्म होगी। मेरी बात से अगर किसी को बुरा लगा हो तो मुझे माफ़ कर देना। जो सच्चाई है, जो पंडित जी मुझे बताते रहते हैं, जो सारी चीज़ें, वही वीडियो के तहत जो है ना मैं आप सबके लिए, आपके आप सबके साथ जो है ना शेयर करती हूँ। तो बस कभी-कभी जो है ना बोलने में थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। घर के अधिकांश काम जो है ना हो चुके हैं, पीने का पानी भी भर गया है, तो नल थोड़े से जल्दी आ जाते हैं हमारे यहाँ पर, तो थोड़ा सा जल्दी जो है ना पानी भरना होता है। वैसे हो सके तो नहाने के बाद आप पानी भरें, लेकिन मेरे यहाँ पर जो है ना पॉसिबल नहीं होता। स्थिति परिस्थिति के हिसाब से भी जो है ना कभी-कभी घर के काम करने होते हैं, तो आप भी अपने घर की स्थिति परिस्थिति देख लें, जैसे हों वैसे आप कर सकते हैं, लेकिन जितना हो सके नियम कानून से करें तो जीवन बहुत अच्छा हो जाता है। तो बस यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया जो है ना हमारा पेड़ हो गया है, इसको मनी प्लांट बोला जाता है, शायद मैंने तो इसका नाम यही सुना है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। बस इसके बाद जो है ना बस पोंछा लगाना रह गया था, झाड़ू तो मैंने पहले ही लगा लिया था, तो बस फटाफट जल्दी जल्दी से पोंछा लगाऊंगी। बैठकर आजकल बिल्कुल पोंछा लगाना मैंने बंद कर दिया है, पता नहीं होता ही नहीं है आजकल बैठकर पोंछा लगाना, तो खड़े होकर ज़्यादातर लगाती हूँ, फटाफट जल्दी से लग जाता है। और पोंछा लगाने के बाद जो है ना मैं जाऊंगी नहाने। तो अभी टाइम कितना हुआ है मैं आपको बता दूं, अभी सिर्फ साढ़े छः बजे और साढ़े छः बजे तक जो है ना मेरे घर की पूरी सफाई हो जाती है। और गर्मियों में जो है ना जितनी जल्दी काम हो जाता है ना उतनी जल्दी जो है ना हम फ्री हो जाते हैं, क्योंकि जितने जितना आप लेट होते चले जाओगे उतनी ही जो है ना सूर्य देवता पर जो है ना अपनी कृपा करते चले जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, पूरा घर एकदम खुला हुआ है, तो किचन में जो है ना खाना बनाना बड़ा ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मुझे तो ऐसा लगता है सुबह सुबह जो है ना मैं दो मिनट के लिए भी नहीं बैठती। जिस दिन वीडियो बनाती हूँ उस दिन थोड़ा सा लेट तो हो जाती हूँ, जगह जगह को जो है ना कैमरा सेट करना होता है। तो बिल्कुल भी सुबह अपना टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करती, फटाफट जल्दी जल्दी काम करती हूँ ताकि मैं दोपहर में जो है ना जल्दी से फ्री हो जाऊँ। आजकल जल्दी काम करती हूँ तो मैं दस साढ़े दस बजे तक जो है ना मेरे घर के सारे काम हो जाते हैं। उसके बाद मैं बिल्कुल एकदम फ्री हो जाती हूँ, जो मुझे करना होता है मैं उसके बाद करती रहती हूँ। बाहर का काम बिल्कुल नहीं होता मुझसे आजकल, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी है। गर्मी तो वैसे सभी के घर पर पड़ रही है। आप लोगों को क्या कैसी गर्मी पड़ रही है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगता है जब आप अपने बारे में हम लोगों के साथ शेयर करते हो। और बस यहाँ पर हीरम की ड्यूटी लगा देती हूँ कूलर भरने के लिए, क्योंकि लेजम थोड़ी सी छोटी है ना तो कूलर तक पहुँच नहीं पाती, तो थोड़ा सा भर भर के जो है ना बाल्टी उसमें डाली जाती है। और लेजम बड़ी इसलिए नहीं कर रही हूँ ताकि बच्चे जो है ना थोड़ा सा काम करना सीख जाएँ और इसी बहाने जो है ना हीरम की थोड़ी सी एक्सरसाइज हो जाती है। वैसे अगर मैं कहूँगी ना तो कि छत पर जाकर घूमा तो नहीं जाएंगे, बच्चों की आदत होती है नहीं जाते। तो इस बहाने जो है ना इतनी मेहनत जो है ना हीरम सुबह सुबह कर लेता है। तो थोड़ा इसी इसी तरह से जो है ना बच्चों से काम हमें करवाते रहना चाहिए ताकि इनके शरीर को जो है ना ये सारी हैबिट पड़ जाए। भविष्य किसी का नहीं पता कि कैसे क्या निकलने वाला है। अगर हम मेहनत करना अगर शुरू से सीख लेते हैं ना तो आगे आने वाले संघर्षों से लड़ने का जो है ना साहस हमारे अंदर आ जाता है। क्योंकि देखिए जीवन का किसी के बारे में किसी को नहीं पता, आज क्या है और कल क्या हो जाए किसी को नहीं पता होता। तो इतना मजबूत जो है ना हमें बने रहना चाहिए कि हर संघर्ष से जो है ना हम लड़ सकें। तो इसी तरह से जो है ना मैं कभी भी, मेरे भले ही एक बेटा है लेकिन कभी भी उसको इतना लाड़ प्यार मैं बहुत ज़्यादा नहीं करती, थोड़ा सा सख्ती ज़रूर करती हूँ उसके साथ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लाड़ प्यार अपनी जगह है लेकिन सख्ती बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। और देखिए पूरा काम मेरा हो चुका है। चलिए अब मैं आपको नहाने के बाद मिलूँगी। नहाने के बाद जो है ना सबसे पहला काम मेरा यही रहता है कि मुझे चेहरे में कुछ लगाना होता है, क्योंकि मेरा चेहरा बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो एकदम सूखा सूखा जो है ना चेहरा होने लगता है। तो मैं थोड़ा सा बता दूं आपको मैं क्या लगाती हूँ, कोई प्रमोशन वगैरह कुछ नहीं कर रही हूँ, आपको सिंपली बता रही हूँ, क्योंकि कुछ लोग पूछते हैं दीदी आप क्या लगाती हो। तो मैंने जो है ना चेहरे पर सिर्फ नारियल का तेल लगाया है, कभी-कभी बादाम का तेल लगा लेती हूँ, कभी-कभी गाय का घी लगा लेती हूँ, यही सब कुछ लगाती हूँ। और क्रीम व्रीम मैं बहुत ज़्यादा नहीं लगाती, क्योंकि मुझे पता है किसी से कुछ नहीं होता है। जैसी आपकी स्किन है ना उसमें उन्नीस बीस अंतर आ जाएगा जब तक आप लगाते हो, और छोड़ दोगे तो वैसे के वैसी हो जाओगी। मेरा खुद का अपना एक्सपीरियंस इसलिए बता रही हूँ।
और फिर ज़्यादा मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने सनस्क्रीन लगा लिया। सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आप सूर्य की किरणों के संपर्क में ज़्यादा रहते हो। जैसे मेरा घर बहुत ज़्यादा खुला है ना, तो यहाँ पर सूर्य की किरणें बहुत ज़्यादा आती है, बहुत ज़्यादा मतलब धूप रहती है, तो धूप से बचने के लिए सनस्क्रीन बहुत अच्छा रहता है। और बस हेरम ने मुझसे पहले नहा लिया था, तो देखिए उसकी माला भी होने वाली है। और बाहर से देखिए कितनी दिख रही है ना, थोड़ी थोड़ी सी धूल आ रही है, इसी तरह से आती है। बस उसके बाद जो है अपने लड्डू गोपाल को मैं जगा देती हूँ। और मेरे लड्डू गोपाल जब जगते हैं ना, तो ऐसे बार बार जो है ना उनको इतनी नींद आती है सुबह सुबह तो कि बार बार जो है ना लुढ़क जाते हैं। और देखिए बस मैंने इनको उठा दिया है, इनको अब भोग लगाऊंगी, मिश्री का लगा दूंगी सुबह सुबह तो मैं भोग। और मैंने यहाँ पर भगवान को स्नान करवा दिया है। तुलसी के छोटे छोटे से पत्ते लेकर आ गई हूँ, क्योंकि कल संडे है, इतवार को जो है ना तुलसी तोड़ी नहीं जाती। बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता इतवार क्या होता है, तो हमारे यहाँ संडे को इतवार बोला जाता है। और यहाँ पर जो है ना दूध का भोग लगा दिया है और इसे जो है ना हेरम पी लेता है इस दूध को। और इसके बाद जो है ना बस मैं आरती करूँगी। तो एक Gruh Lakshmi के जो है ना इसी प्रकार का जो है ना सुबह की दिनचर्या उसकी होनी चाहिए। सुबह टाइम पर जो है ना पूजा होना, घर में टाइम पर साफ़ सफाई होना, सुबह जल्दी उठना, ये सारे जो है ना लक्षण जो है ना एक गृह घर की लक्ष्मी के लक्षण होते हैं। अगर आप बाहर जॉब करते हैं तो थोड़ा सा अलग रूटीन जो है ना आपका हो जाता है, क्योंकि आप बाहर से काम करके थक कर आते हैं, तो आप अपने हिसाब से देख लें। लेकिन सारे जो है ना घर के कामों को जो है ना औरतों को इसी प्रकार करना चाहिए, क्योंकि एक घर को संभालने की ज़िम्मेदारी जो है ना पूरी तरह से एक औरत पर होती है। बस वीडियो का यहीं पर एंड करूँगी, मिलूँगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। जय श्री राधे, राधे राधे।